आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, Chemistry, PHYSICS और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
इस क्वेश्चन में हमें दिया गया है कि ये simple pendulum oscillating in air has a period T. तो यहाँ की इसका टाइम पीरियड एयर में टी है और उसके बाद जब अगर इसे हम किसी नॉन विस्कस लिक्विड में कंप्लीटली इमर्स कर दें तो उसके बाद यहाँ पे इसका कोई टाइम पीरियड होगा जो कि चेंज हो जाएगा। तो हमें यही टाइम पीरियड निकालना है जो कि इस नॉन विस्कस लिक्विड में इमर्स करने पे होगा। हमें यहाँ पे इस लिक्विड के बारे में इंफॉर्मेशन दी गई है कि डेंसिटी जो है इस लिक्विड की वो वन बाय सिक्सटीन है density of the material of the bob. So अब यहाँ पे आ, हमें बता ये हमें अज्यूम करना है कि जो बॉब है वो पूरी टाइम पे लिक्विड के इनसाइड ही है, यानी कि अपने कंप्लीट जो मोशन का पार्ट होगा इसका ये उसमें लिक्विड के इनसाइड ही है। सो यहाँ पे क्या हो रहा है, हम जो टाइम पीरियड होता है एक pendulum का उसे रिप्रेजेंट करते हैं T is equal to two pi under the root L by G से। तो यहाँ पे क्या होता है, यहाँ कोई फिक्स पॉइंट होता है जिसमें यहाँ से एक एल लेंथ की स्ट्रिंग होती है और एक बॉब होता है यहाँ पे। सो ये ऑसिलेट कर रहा होता है और टाइम पीरियड क्या होता है, टाइम पीरियड होता है इसके एक पूरे ऑसिलेशन का जो टाइम है। तो ये एक किसी आर्क को फॉलो करेगा एल लेंथ की। तो यहाँ से ये जब टाइम पीरियड होगा वो हम उसे कहेंगे कि इनिशियली जो यहाँ से सपोज ये है पॉइंट इसका इनिशियल पॉइंट और ये है इसका जो एक्सट्रीम जो सेकंड पॉइंट है, इसे मैं ई से ले लेता हूँ। तो जो पूरा टाइम पीरियड है इसका वो आई से ई तक जाने का और उसके बाद ई से आई तक वापस आने का, इस पूरे टाइम को इंक्लूड करता है। तो ये होता है इसका वन ऑसिलेशन और वन ऑसिलेशन का टाइम है यहाँ पे t is equal to two pi under the root L by G, where G is the acceleration due to gravity. तो अब यहाँ पे क्या हो रहा है कि इसे अब अगर हम किसी नॉन विस्कस लिक्विड में इमर्स कर दें तो सपोज यहाँ पे अब ये नॉन विस्कस लिक्विड आ गया पूरा। नॉन विस्कस क्यों? तो नॉन विस्कस से हमें पता चलता है कि इस बॉब के ऊपर कोई भी और फ्रिक्शनल रेजिस्टेंस नहीं लग रहा है, पर यहाँ पे इस लिक्विड का इफेक्ट जो होगा वो हमें कंसीडर करना पड़ेगा। तो लिक्विड का इफेक्ट क्या होगा उसे हम ऐसे देखते हैं। अगर इसी बॉब को मैं यहाँ पे देखूं और सपोज ये है इसका एक्सटर्नल जो बाहर का लिक्विड है, तो इस बॉब पे कौन-कौन से फोर्सेज लग रहे होंगे? एक फोर्स तो होगा इसका सेल्फ वेट जो कि mg, जो कि डाउनवर्ड डायरेक्शन में लग रहा होगा। और जब ये एयर में था और एयर को अगर हम मासलेस बिल्कुल अज्यूम कर लें, बिल्कुल आइडियल कंडीशन अज्यूम कर लें, तो इसके ऊपर यहाँ पे mg के अलावा और कोई फोर्स नहीं लग रहा था और टेंशन लग रहा था बस इसके ऊपर। तो अब यहाँ पे आ, चेंज क्या आया है यहाँ पे इस स्ट्रिंग के टेंशन के अलावा, यहाँ पे जो चेंज आया है इस लिक्विड के कारण वो आया है इसके बॉयंट फोर्स के कारण। तो ये बॉब अगर कंप्लीटली इमर्स है लिक्विड में आ, in all the times. तो हम यहाँ पे लिख सकते हैं कि इसका बॉयंट फोर्स हमेशा कांस्टेंट रहेगा और वो अपवर्ड डायरेक्शन में लगता रहेगा। सो जो बॉयंट फोर्स होगा यहाँ पे, इसे क्या लिख सकते हैं, weight of this liquid displaced, यानी कि जो वेट ऑफ लिक्विड डिस्प्लेस्ड होगा वो कितने बराबर होगा, वो होगा weight of the liquid equal to the volume of this bob. So suppose इस वॉल्यूम, इस बॉब का वॉल्यूम है वी, सो यहाँ पे कितना लिक्विड डिस्प्लेस होगा, यहाँ पे होगा वी वॉल्यूम का लिक्विड डिस्प्लेस। सो यहाँ पे मैं लिख सकता हूँ उसका वेट होगा V into rho L into G. So अब यहाँ पे इसे मैं इफेक्टिव जी के कारण, इफेक्टिव जी की तरह रिप्रेजेंट कर सकता हूँ। तो यहाँ पे मैं क्या लिख सकता हूँ, यहाँ पे जो इसका नेट फोर्स है डाउनवर्ड डायरेक्शन में, जो एयर के केस में था वो तो था एम जी, जिसे हम लिख सकते हैं वी रो जी के बराबर, where rho is the density of the bob. So अब जो इफेक्टिव जी है ये चेंज हो गया है और ये चेंज होकर के क्या बना है, इसे हम लिख सकते हैं V rho g minus this buoyant force which is V into rho L into G. तो यहाँ से मैं लिख सकता हूँ यहाँ पे कि अब ये जो नेट जो इसके ऊपर फोर्स आया है ये इफेक्टिव जी के कारण लग रहा होगा। तो यहाँ पे मैं जी इफेक्टिव की अगर वैल्यू निकालूं, जी इफेक्टिव यहाँ पे क्या है, जी इफेक्टिव है जो इफेक्टिव, अ, इसके ऊपर फोर्स लगेगा जो इसको ऑसिलेशन करा रहा है। तो यहाँ पे मैं लिख सकता हूँ इसे V into rho into G effective is equal to V rho g minus V rho L into G. तो यहाँ से अगर हम जी इफेक्टिव की वैल्यू निकालें तो हम उससे बता सकते हैं कि टाइम पीरियड कितना होगा, क्योंकि टाइम पीरियड में बस यहाँ पे जी इफेक्टिव में या फिर जी में वेरिएशन हो रहा है यहाँ पे इस लिक्विड के आने के कारण। तो अब यहाँ पे अगर हम देखें तो हम वी और रो को एलिमिनेट कर सकते हैं, उसके लिए हमें रो एल की वैल्यू चाहिए होगी जो कि हमें दी गई है। हमें बताया गया है कि वन बाय सिक्सटीन है डेंसिटी ऑफ द लिक्विड। तो यहाँ पे हम इसे लिख सकते हैं V rho g minus V into rho by sixteen into G. तो यहाँ से अब मैं वी और रो को कैंसिल आउट कर सकता हूँ दोनों तरफ से, तो उससे मुझे जी इफेक्टिव की वैल्यू मिल जाएगी। तो जी इफेक्टिव की वैल्यू क्या होगी यहाँ पे, वी और रो को अगर हम दोनों तरफ से कैंसिल आउट कर दें तो जी इफेक्टिव हमारे पास आएगा G minus G by sixteen, और इसे हम और लिख सकते हैं fifteen G by sixteen. So अब जब इफेक्टिव जी ये लग रहा होगा तो टाइम पीरियड में डेफिनेटली कुछ चेंज आएगा। तो जो चेंज टाइम पीरियड है अगर हम उसे निकालें तो वो हमारे पास क्या आएगा, सपोज मैं जो चेंज टाइम पीरियड है उसे टी डैश के थ्रू रिप्रेजेंट करूं तो टी डैश होगा यहाँ पे two pi under the root L by G effective. जब ये एयर में था तो यहाँ पे जी आता था, अब यहाँ पे जी इफेक्टिव आ जाएगा। तो यहाँ पे हम जब इसे सब्स्टिट्यूट करेंगे तो हमारे पास आएगा two pi under the root L by G effective की जगह हम डालेंगे fifteen G by sixteen. So sixteen यहाँ पे न्यूमरेटर में आ जाएगा।
तो इसे हम कैसे लिख सकते हैं और इसे लिख सकते हैं हम टू पाई सिक्सटीन का रूट अगर हम बाहर ले लें, सिक्सटीन को इस रूट से बाहर ले लें तो हमारे पास यहाँ पे बाहर आ जाएगा इसका रूट जो कि होगा फोर, और नीचे डिनोमिनेटर में भी रूट फिफ्टीन आ जाएगा और साथ में आएगा root under L by G. तो अब यहाँ से two pi root L by G को तो हम जानते हैं, ये ओरिजिनल हमें जो वैल्यू दी गई थी टाइम पीरियड की वो है, तो इसे हम लिख सकते हैं four by root fifteen, root fifteen times T. तो ये हमारे पास टी डैश है। तो हम टी डैश को अगर ऑप्शंस के हिसाब से देखें तो हमारे पास क्या आया है, ये हमारे पास ऑप्शन थ्री मैच कर जाएगा यहाँ पे, क्योंकि ऑप्शन थ्री में यही दिया है four T multiplied by root under one by fifteen. So हमारा जो टी डैश है वो ऑप्शन थ्री के बराबर आया है, तो यही हमारा इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है।
Class 6-12 से लेके NEET, IIT, JEE MAINS और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।